तो hey guys and what's up and welcome back to my channel once again guys. तो भाई आज का वीडियो थोड़ी अलग होने वाली है हमारा जनरल डे गेमिंग वीडियो से, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप चाहते हो कि एक गेमिंग एडिटिंग फलाना ढिमकाना pc build करना 2020 के अंदर, तो आपको कौन सी पीसी लेनी चाहिए और कौन-कौन सी वेबसाइट्स के साथ आपको जाना चाहिए। तो यही सारे टॉपिक्स को लेकर आज हम बात करने वाले हैं। बट वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक बात बता दूं मैं कि भाई अगर आपको इतना ज़रूरत नहीं है ना, इतना जल्दबाजी नहीं है ना, तो रुक जाओ भाई, कुछ देर, कुछ दिन रुक जाओ, उसके बाद आराम से बिल्ड कर लेना, क्योंकि राइजन का भी 5000 सीरीज और आरटीएक्स सीरीज का एनवीडिया का जो भी नए कार्ड्स आए हैं, जो कि 3000 सीरीज है जैसे कि आपको पता है, उसका भी बजट सेगमेंट के कार्ड्स मार्केट में आना अभी भी बाकी है। तो गाइज मैं बस इतना ही बोलूँगा, अगर आपको बहुत जल्दबाजी नहीं है तो कुछ दिन आप रुक सकते हो। बट अगर आपको pc build करना बहुत ज़रूरी है या आप बहुत इंपॉर्टेंट काम करने वाले हो तो गाइज बिल्ड कर लो, और उसी बारे में आज हमारा वीडियो होने वाली है। तो गाइज वीडियो देखने से पहले एक बारी लाइक ठोक दो और सब्सक्राइब बटन को भी ठोक दो भाई। तो बिना किसी देरी के वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं।
Like a Hellcat.
तो गाइज यहाँ पे हम अपने स्क्रीन पे आ चुके हैं एंड यहाँ पे मैं आपको कुछ पीसी बिल्ड्स दिखाने वाला हूँ पर्सनली, जो कि मेरे को 2020 के अंदर काफ़ी अच्छा लगा था। और उनमें से पहला बिल्ड जो कि हम, जो दो वेबसाइट्स को हम यूज़ करने वाले हैं, एक है GameSouk.in और एक है Bitkart। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके भी आप चेकआउट कर सकते हो। तो भाई पहले हम GameSouk.in के कुछ अच्छे pc builds को हम देखने वाले हैं, और मैं बता दूं कि मैं भी उनमें से एक पीसी को लेता हूँ, ले रखा हूँ, और मैंने यही वेबसाइट से पीसी बाई किया था। रादर गुड़गांव में उन लोगों का स्टोर है, तो उस स्टोर में जाके भी आप खरीद सकते हो भाई। तो भाई यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो G T A 5 entry level P C है भाई। ये पीसीज ठीक ठाक है भाई, ले सकते हो अगर आपको बहुत बजट, अ, मतलब टाइट है आपका तो ले सकते हो। बट मैं यहाँ से आपको दो या तीन पीसीज दिखाने वाला हूँ। पहला है बजट गेमिंग पीसी। भाई ये आपको, अ, उस बजट के अंदर ना बेहतरीन लेवल की गेमिंग कराने की कैपेबिलिटी रखता है। 1080p ultra to high settings at around 60 FPS तक पहुंचाने का कैपेबिलिटी रख लेता है ये पीसी। और ये पीसी का प्राइस है अराउंड 44,000 टू 48,000 का प्राइस रेंज का आपको देखने को मिल जाता है। AMD का Ryzen 3 3100 का प्रोसेसर इसमें यूज़ किया गया है with motherboard B four fifty pro M dot two max. और यहाँ पे सीपीयू मैं बता दूँ 4 कोर 4 थ्रेड का सीपीयू है ये। ये मैं बता दूँ कि ये 4 कोर 8 थ्रेड का नहीं है।
अगर आप चाहिए तो आप राइजन थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स के साथ आपको जाना पड़ेगा या थर्टी थ्री हंड्रेड के साथ आपको जाना पड़ेगा। फिर अगर आप देखें तो पी एस यू आपको एंटेक का फोर फिफ्टी वाट का आपको देखने को मिल जाता है। फिर इसके बाद अगर आप जीपीयू का बात करें तो sixteen fifty Ventus four G B G D D R six variant ही आपको मिलता है। तो भाई वो काफ़ी अमेजिंग है कि आप G D D R six ले रहे हो यहाँ पे, तो ये आपको एक बजट रेंज पे काफ़ी अच्छा टाइप का अच्छा ट्रांसफ़र रेट पे गेमिंग कराने का कैपेबिलिटी रखता है। इसके अलावा रैम यहाँ पे यूज़ किया गया है जी स्किल का रिपसॉ सिक्सटीन जी बी का, आठ जी बी का दो dual channel memory sticks use किया गया है। एच डी डी के जगह पे आप नन भी ले सकते हो या वन टी बी का डब्ल्यू डी का एच डी डी आप ले सकते हो। तो ये पूरी तरीके से आप पे है भाई। ये हमारा पहला पीसी था। और फिर अगर आपको बजट में रहते हुए, भाई यहाँ का बजट पीसी नहीं बल्कि मैं बता रहा हूँ कि ये बहुत ही बजट कांस्टेंट जिसका है, बट फिर भी आपको स्ट्रीमिंग वगैरह सब कुछ कराना करना है तो आप ज़रूर से जाए। ए एम डी का Ryzen five thirty six hundred X T और एम एस आई का B four fifty pro V D H max motherboard में लगाया हुआ। और ये सी पी यू का मैं खासियत आपको बता देता हूँ, ये एक सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड का प्रोसेसर है भाई, सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड का प्रोसेसर है भाई। तो आपको लगभग लगभग ten eighty P sixty F P S पे आपको गेमिंग एंड स्ट्रीमिंग दोनों साथ में कराने का कैपेबिलिटी अच्छे से रखता है। और जैसे ही आप इसके साथ Inno three D GeForce R T X twenty sixty super आठ G B twin X two O C eight G B का वो जो D D R six RAM वाला जो है ना, अगर आप इसको पेयर करा देते हो ना तो कहीं ना कहीं आपको ये जैसे ही वो एनवेंक का जो एनकोडर होता है जो कि आर टी एक्स सीरीज में आता है, तो वो आपको बहुत बेहतरीन लेवल का स्ट्रीमिंग भी करा देगा। तो ये एक आप रख सकते हो, ये एट्टी सिक्स थाउजेंड का पड़ेगा। और ओवरऑल बजट जैसे ही आप बनाओगे ना तो ये आपको एक लाख दस हज़ार तक पड़ जाने वाला है। तो ये एक बेहतरीन पीसी है, इसको आप अपना जहन में ज़रूर रखिए क्योंकि ये आपको बहुत बेनिफिट देने वाला है ये पीसी, और ये मैं भी पर्सनली यूज़ करता हूँ, ठीक है। और इसके बाद आपको मैं कस्टम रिग दिखाने वाला हूँ जो कि मतलब एकदम टॉप टॉप क्लास आपको वीडियो एडिटिंग, रेंडरिंग, अगर आप फोटोशॉप वगैरह सीखते हो, पढ़ते हो, सबके लिए आपको एकदम मक्खन परफॉर्मेंस देने वाला है। बट ये ना बजट आपको बढ़ाना पड़ेगा, लगभग लगभग मान के चलो एक लाख चालीस हज़ार तक आपका बजट जाने वाला है आपका मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस वगैरह लेके, ठीक है। तो चलो भाई देखते हैं यहाँ पे हम क्या लेने वाले हैं। यहाँ पे हम गेमिंग रिग बनाने वाले हैं, कैबिनेट्स में हम लेने वाले हैं कूलर मास्टर। कूलर मास्टर में हम लेने वाले हैं मैट्रिक्स ए आर जी बी का जो फोर फैन वाला वेरिएंट होता है उसको हम आ, आ, लेने वाले हैं।
Sorry sorry guys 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 मैं गलत बोल रहा था, गलती। डीप कूल का लेना था, कूलर मास्टर का नहीं, क्या बोल रहा हूँ, पागल हो चुका था मैं। सॉरी गाइस तो ये वाला वेरिएंट लेना था हमें। प्रोसेसर हमें यूज़ करना है AMD का, और AMD में हम यूज़ करने वाले हैं राइजन थर्टी सेवन हंड्रेड एक्स और उसके अलावा मदरबोर्ड हम लेने वाले हैं गीगाबाइट की तरफ से आने वाला एक्स फाइव सेवेंटी ऑरस एलाइट, ठीक है, ये आप जा सकते हो इसके साथ। और अगर आपको इससे भी ऊपर जाना है तो ऑरस एलाइट वाईफाई वाला आप ले लो, ये आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस देने का, मतलब इसका जो वीआरएम वगैरह है बहुत तगड़ा है। ग्राफिक कार्ड हम ले, लेने वाले इनो थ्री डी का, और इनो थ्री डी का ग्राफिक कार्ड होने वाला है twenty sixty super. R G B के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ, मैं twin X two G D D R six के साथ जाने वाला हूँ। इसके साथ आप जा सकते हो, बेहतरीन परफॉर्मेंस देने का ये आपको कैपेबिलिटी रखता है। साथ में आप अगर बोलो तो मैं डीप कूल का कैबिनेट लिया तो डीप कूल का एस एन पी एस भी मैं यूज़ करने वाला हूँ यहाँ पे। और इसके अंदर मैं यूज़ करने वाला हूँ एक 850 वॉट का पावर सप्लाई। और स्टोरेज के अंदर मैं दोनों यूज़ करूँगा, प्राइमरी स्टोरेज और सेकेंडरी स्टोरेज। प्राइमरी स्टोरेज में मैं जाने वाला हूँ एस एस डी के साथ। एस एस डी हम लोग लेने वाले हैं वेस्टर्न डिजिटल यानी कि डब्ल्यू टी का। तो भाई काफ़ी बेहतरीन लेता है ये। और यहाँ पे हम टू फोर्टी जी बी का ग्रीन एम डॉट टू लेने वाले हैं। और सेकेंडरी स्टोरेज में आप जाइए एच डी डी के साथ, और एच डी डी टू आप लीजिए सी गेट का, जो अरे यार सी गेट का सिलेक्ट हो जाए, सी गेट का ले लिया। और फिर हम लेने वाले हैं वन टी बी का एक मतलब seventy two hundred R P M वाला एक एच डी डी। तो इसके बाद रैम हम लेने वाले हैं कॉर्सेर का, कॉर्सेर का हम लेने वाले हैं वेंजेंस। और ये आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिए, आपको अगर सिक्सटीन जी बी का चाहिए तो आप जा सकते हो, और अगर आपको थर्टी टू जी बी का चाहिए तो उसके लिए भी आप जा सकते हो। मैं यहाँ पे आपको सिक्सटीन जी बी के साथ दिखा रहा हूँ, और वो भी डुअल चैनल में, सिंगुलर चैनल में नहीं। कूलर्स में बोला जाए तो मैं यहाँ पे लिक्विड कूलर यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि लिक्विड दिल्ली में बहुत गर्मी होती है और भयंकर वाली टेम्परेचर राइज भी पहुँचता है। तो आप यहाँ से अपने हिसाब से जो भी ले सकते हो। मैं थर्मल टेक का यूज़ करने वाला हूँ यहाँ पर, cooling system and thermal take का मैं 120 नहीं लूँगा, मैं 240 A R G B sink fan लेने वाला हूँ। एंड वाईफाई हम नहीं लेने वाले, नॉट रिक्वायर्ड है भाई। तो ये हो गया हमारा एक एक्सक्लूसिव pc build, जिसमें हम लोग एक लगभग लगभग पीसी का बजट पड़ रहा है आपको one lakh seventy seventeen thousand या वन लैख एटीन थाउजेंड का, ये आपको बजट पड़ जाने वाला है इसमें। और इसके अलावा अगर आप मेरे से पूछोगे कि आप मॉनिटर का भी कुछ बता दो भाई, तो उसका भी जुगाड़ है हमारे पास। हम चलते हैं भाई हमारा प्यारा दुलारा अमेजन डॉट इन के ऊपर और देखते हैं कि हमारे लिए क्या क्या है। यहाँ पे मैं आपको रिसर्च करूँगा कि एक 144 हर्ट्ज का फुल एच डी मॉनिटर आप यूज़ करिए, क्योंकि भाई इससे ज़्यादा यूज़ मत करना भाई, मतलब टू के वगैरह तक नहीं पहुंचना। अगर पहुंचना है ना तो ट्वेंटी सेवेंटी सुपर वगैरह ले लेना, इससे नहीं बनने वाला काम। ये जो हमने यूज़ किया है ना यहाँ पे ट्वेंटी सिक्सटी, ट्वेंटी सिक्सटी से तो काम नहीं बनने वाला फिर भाई, वो तो मेरे से लिख के ले लो। एंड uh, अगर आपको ट्वेंटी सिक्सटी का मतलब नॉर्मल वेरिएंट अगर नहीं चाहिए तो मैं ट्वेंटी सिक्सटी सुपर रिकमेंड करूँगा, बट uh, ये आपको यहाँ पे सुपर नहीं मिलता है। बट अगर आप वही uh, लेते हो GameSouk से तो वहाँ पे आपको सीधा ट्वेंटी सिक्सटी सुपर का भी ट्विन वेरिएंट देखने को मिल जाता है। तो मेरे को नहीं पता इन लोगों ने क्यों नहीं डाला। अभी अगर आप देखोगे तो अगर आप मेरे रिकमेंडेशन लोगे ना भाई, तो मैं बोलूँगा आंख बंद करके आप एल जी का अल्ट्रा गियर लो। 24 इंच का ज़बरदस्त मॉनिटर है, 144 हर्ट्ज का है। बट हाँ एक चीज़ याद रखना, इसमें इसमें बेजल वगैरह होता है, तो ये आपको साढ़े बारह हज़ार रुपये के अंदर एक बेहतरीन वैल्यू मतलब प्रोवाइड कर देगा। और आपका पूरा ये जो pc build है ना, सारा कीबोर्ड वगैरह को लेके आपको एक लाख तीस से एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये तक का देखने को मिल जाएगा। तो भाई मतलब लगभग लगभग एक बीस्ट पीसी आप बिल्ड कर सकते हो। और यहाँ पे जैसे ही आप बढ़ाओगे अपना सुपर तक तो यहाँ पे बजट एक लाख अट्ठारह का से सीधा उठ के एक लाख चौबीस का पड़ेगा। तो मैं बता रहा हूँ कि आपको लगभग लगभग एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये का बजट लेके चलना है, एक लाख चालीस लेके चलो तो ही अच्छा है। तो भाई यही मेरे हिसाब से कुछ बेहतरीन pc builds है 2020 के अंदर। तो अगर आपको इसमें कुछ भी चेंजेस चाहिए या कुछ भी आपको रिकमेंडेशन है तो ज़रूर से कमेंट सेक्शन में मेरे को बता दीजिएगा, हम लोग उसको भी आपको दिखा देंगे एक बारी फिर से। तो अगर आपको कोई भी शिकायत है या आपका कोई भी जानना चाहते हो कोई और चीज़, तो वो भी आप हमारा कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो, हम उसको भी रिप्लाई के थ्रू कवर अप करवा देंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर से लाइक ठोको। एंड भाई अगर मेरे साथ आपका पहली बार मुलाकात हो रहा है ना, तो एक बात जान लो कि यहाँ पे हम पीसी रिलेटेड गेम्स या पीसी रिलेटेड कंटेंट्स का जिक्र करते रहते हैं। तो भाई अगर आपको अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब भी ठोक देना भाई। और भाई अगर आप facebook, instagram या डिस्कॉर्ड पे कहीं पे भी हो तो नीचे दी गई लिंक्स पे आप जा सकते हो। और अगर आपको मेरे साथ पर्सनली वन ऑन वन बात करना है तो मेरे डिस्कॉर्ड लिंक भी नीचे दी गई है, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो। मैं मोस्टली हर रोज़ ही रात को अवेलेबल रहता हूँ डिस्कॉर्ड पे। तो गाइज़ यही था आज का कंटेंट और आज का वीडियो। मिलता है गाइज़ आप लोगों से एक नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो में। Till then good bye and take care guys.